आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए हैं कि Option Trading में stop loss कैसे लगाते हैं सिस्टम पे और प्राइस पे। तो चलिए मैं आपको आज live करके दिखाता हूं कि stop loss कैसे लगाते हैं। चलिए आपको ले चलते हैं स्क्रीन पे।
तो चलिए अब जान लेते हैं कि live मार्केट में stop loss कैसे लगाते हैं। इसके लिए आपको आना है zerodha पर। zerodha पर मैं आ गया हूं। यहां पर आप देख सकते हैं कि बैंक निफ्टी बयालीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास चल रहा है, जो निफ्टी है अठारह हज़ार दो सौ अट्ठावन के आसपास चल रहा है। अगर आप यहां से बुलिश हैं, आपका एनालिसिस बोलता है, तो आप सीई ऑप्शन बाई कर सकते हैं अगर आप ऑप्शन बायर हैं, या फिर अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो पुट ऑप्शन सेल कर सकते हैं। अगर आपका एनालिसिस ये बोलता है कि मार्केट यहाँ से बेरिश है तो आप पुट ऑप्शन बाई कर सकते हैं अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो। अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो आप सीई ऑप्शन सेल कर सकते हैं। चलिए मैं एक ऑप्शन आपको बाई करके दिखाता हूं और इसमें stop loss कैसे लगाते हैं उसको डिटेल में समझ लेते हैं। चलिए मैं मानता हूं कि बयालीस हज़ार तीन सौ का सीई में बाई करता हूं। यहां पर बाई करने के लिए मुझे आना पड़ेगा, मार्केट प्राइस पर हमें बाई करना है और एक लॉट मुझे बाई करना है, इसको मैं बाई कर ले रहा हूँ। ठीक है, बाई कर लिया मैंने। अब बाई करने के बाद आपको यहाँ पर ये शो होगा, यहाँ पर ये प्रॉफिट लॉस चल रहा है। इसमें लगाना है हमें stop loss. Stop loss लगाने के लिए आपको आना पड़ेगा, यहाँ पर एग्जिट पॉइंट पे जाना है और यहाँ पर थर्ड ऑप्शन दिखेगा आपको एसएल का, इस पे जाना है। चलिए मान लीजिए यहाँ पर मैं stop loss लगाता हूँ तीन सौ पचास का। ठीक है, तीन सौ पचास का मैं लगा देता हूँ। नीचे आपको दिखेगा ट्रिगर, ट्रिगर पे आपको क्या करना है, एक पॉइंट ज़्यादा रखना है, तीन सौ इक्यावन डाल देता हूँ मैं। इसके बाद मैं यहाँ पर स्वाइप टू सेल कर दूंगा। ठीक है, अभी तीन सौ इक्यावन पे आ गया है तो ये नहीं लेगा। ठीक है, इसको मैं ले लेता हूँ। चलिए अब आएगा, तीन सौ इक्यावन पे आ गया है। ठीक है, ये आ गया है। ये आपका stop loss दिखेगा आपको यहाँ पर ओपन पे। ठीक है, जहाँ पर ये ओपन ऑर्डर है, यहाँ पर देखिए तीन सौ पचास और तीन सौ इक्यावन के बीच में ये अपना ट्रिगर हो जाएगा एसएल। इसके बाद आपको यहाँ पर आना है, देखते रहना है कि सच में ये ट्रिगर होता है या नहीं, कब तक होता है ये। चलिए यहाँ पर हमारा stop loss हिट हो चुका है। तो इस तरीके से आपको stop loss लगाना है, पहले बाई करना है, फिर एग्जिट पे जाना है, वहाँ पर stop loss order लगाना है और ट्रिगर पे एक पॉइंट ज़्यादा रखना है आपको, उस बीच में आपका stop loss हिट हो जाएगा। अगर ये वीडियो आपको आ, समझ में आया होगा, सीखने को मिला होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में जिनको इसकी ज़रूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।